नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त डॉक्टर राजीव कुमार शर्मा वेलकम करता हूं हमारे चैनल है ब्यूटिफुल माइंड क्लिनिक में आज हमारे साथ है रश्मीत कॉर मैम जो कि हैं तो जैसे एक फ्लैश काड़ होता है मतलब गत्ता इसके उपर ए लिखा है वह मैच करता है दूसरे गत्ते पे जिस पर भी यह लिखा होता है डाट इस मैचिंग इंटिफिकेशन के बारे में हमारे को हेल्प करेंगी रश्मीत मैम समझने के लिए नमस्कार आज हम बात करेंग कि पिछली वीडियो में हमने बताया था कि मैचिंग क्या है और मैचिंग हम किस तरीके से करते हैं उसी को आगए बढ़ाते हुए सेकिंड स्टेप है अज हम अध्य के ऊपर बात करेंगे कि अध्य इंटिफिकेशन क्या चीज किसी भी चीज को पहचान अब तक हमने एक हाई है कि हम उसको अलफबै को identify करवाएंगे जिसमें की हम उसको 5yl this способ कर देंगे और फिर उस्सें बलेंगे कि हमेइं उठा तांकि फैंश को पहुता सके और तो सब्सक्राइब आब अब सब्सक्राइब दें हम बोले आपल एकट हम इका मिलान कर पाएक इसका होते हैं वह कि मम्मी देखो A, देखो C, देखो Z तो लगबग उसी चीज की बात को रही है क्योंकि वह बच्चा बहुत खुश होता है कि वह उस चीज को इडेंटिफाइ कर पा रहा है वह को वहीं नहीं पहचान पा रहा है जहां रश्मीत में हम सिखा रही है नहीं हरे, वो szkool में भी Blackboard पर जब मैडम A लिखती है तो वह A को पहचान पाता है क्योंकि matching में लेखा एक के साथ A की match किया था तो उसा इस सिरफ figures को यह angles को ही match किया वो शब्द को समझा नहीं अब तो वो समझने लगा है कि इस तरह से अगर लिखा जाता है तो उसे A ही कहा जाता है या A जो है वो इस तरह से ही लिखा जाता है तो A के साथ A जब हम बोलेंगे तो A को समझ जाएगा और वो उठा के आपको दे देगा तो अगर हमने उससे मांगा कि एपल किस से होता है तो क्या मैं मैं ठीक बोल रहा हूं क्योंकि जब हम बच्चे को इडेंटिफाइग करवाते हैं और बच्चे नए अलफाबेट सीखना स्टार्ट होते हैं तो पेरेंट्स बहुत से केस आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था जिसको हमने मैंचिंग करवाई थीौ उस बच्चे को भी हमने मदर भी बहुत कुछ्छा है कि उसका बच्चा और सब चीजों में परफॉर्म करने के साथ इस चीज में भी उसका आगे विकास हो पाया है तो में आपको कितना टाइम लग गया बच्चे को मैचिंग से रिंटिफिकेशन में लाने में बच्चे को हमें तीन महीने कम से कम लेकिन इसके बास लगातार काम करने के साथ साथ ही हम अब इस बात में सफल हो पाए हैं और आज वो बच्चा अगर A to Z है कोई भी अलफाबेट में उसको बोलती हूं तो बच्चा मुझे उठाकर दे देता है और इसी परकार वो स्कूल में भी परफॉर्म करता है जिससे क इसके माता-पिता बहुत खूश रहें तो इसका कहने का मतलब यह है कि हमें स्टेप बे स्टेप जाना पड़ेगा छे मीने तो सिरफ मैचिंग में लग जाते हैं और अगले तीन से चार मीनों में आइडिंटिफीकेशन बच्चों को आ जागी तो गसे बाद भी कोई स्टेप बच जाता है क्या है अगला स्टेप है वह ने मीं तो दोस्तों हम अगला बच्छ आप कोशिश करेंगे अगले वीडियो में क्या मैं कुछ और एड करना चाहेंगी इसमें जैसे हमने इंग्लिश इदेंटिफाइड इदेंटिफिकेशन बताया इसी परकार से हम काउंटिंग में कराते हैं की हम रेंडमली रख देते हैं ऑल्फ बच्चे को खते हैं की चीजों का इंटिफाई कर पाता है इसका मतलब यह है जैसे हमने एक बॉक्स लिया और उसमें रख दिये लेटर्स जैसे ABCDE तो उसको बलेंगे डी उठाके देतो तो उसने डी उठाके दे दिया उसी तरह हमने एक इसमें रिख दिया हमने 12345678910 जीरो बिसिकली ताकि इसका मतलब उसको अधिकेशन आ चुकी है तो मिस्तर में उसके लाथ पेरेंट्स को काफी खुशी होती होगी या उमीद बनती होगी पेरेंट्स को भी सर्थ समझ आने लग जाता है कि हाँ बच्चे में exact problem कहां थी यह नहीं था कि बच्चे को आता नहीं था बच्चा करना नहीं चाहता था वो समझ ही नहीं पा रहा था कि A to Z तो रैंडमली लिखना है तो उसको एक रट गया था तो उसने A to Z तो लिख दिय और मैडम ने बोला one to ten लिखो गोरटी हुई थी चीज तो one to ten लिख दी लेकिन जैसे मैडम ने बोला कि two दिखाओ four दिखाओ उसको पता ही नहीं four क्या चीज है यह two क्या चीज है तो बता ही नहीं पाता था क्योंकि उस बच्चे को उस चीज के identification ही नहीं थी अब पेरेंट लिए अगर इसमें scientific चीज को में simple बनाने की कुशिश करूँ एक होती है rote memory जो बहुत commonly हम इस्तमाल करते है रटे मारना या तोते की तरह रटे मारना और एक होता है चीजों को समझना एक्चुली लाइफ में तो दोनों की ही जुरुरत होती है rote memory की विजुरत होती है रट में तो उनको पता लगते है कि वह हो इस गाने का यह मतलब है इसका मतलब है मैचिंग में सिर्फ हम मैच ही कर रहे हैं हमें समझ कुछ नहीं आ रहा लेकिन identification में अब हम समझने भी लगे हैं कि दो नंबर का मतलब क्या है वी फॉर बॉल में बी का बी कौन सा भी है और का खा में कौन सा खरगोश वाला खा है खरगोश खास होता है तो आज के लिए दोस्तों इतना ही अगर आपको इस तरह की सीरिस हमारी पसंद आ रही है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं उन पेरेंट्स के साथ जो की परिशान है क्योंकि बहुत बार ऐस होता है कि Miss Communication और Miss Judgment के वज़े से बच्चे की धुलाई पिटाई होती रहती है जबकि थोड़ी सी मदद से उसकी जिन्दगी बहुत बढ़िया हो सकती है और नॉर्मल जिन्दगी काट सकता है अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है तो आप Professionally मैं से सवाल पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बिलो कर सकते हैं आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बल आइकन को हिट कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों ऐसे वीडियो तो हम लाते ही रहेंगे ताकि लोगों की मदद हो सके घर पर भी Professionally वह मिलना चाहते है उनसे भी और हमारा मतलब तो यह होता है कि जो जहां अपने Professionals से मिल सके और बच्चा जो है एक अच्छे सुक में जिन्दी की जी सके जिसका वो हगदार है तो आज के लिए दोस्तों इतना ही धन्यवाद